अगर खुद को कॉन्फिडेंट फील करवाना है तो बस एक चीज सोचो कि तुमने क्या कर रखा है। एक महीना बचा होगा NEET का, जब एक सप्ताह बचा होगा NEET का, जब पंद्रह दिन बचा होगा NEET का, उस समय तुम्हें ये चीज याद आएगा कि भैया ने ये चीज जो बताया था ये अभी काम कर रहा है। तुम ऐसा कोई भी बच्चा होगा ना जो सेलेक्ट हो रखा होगा, उनसे पूछना कि भैया क्या आपका सिलेक्शन बिना मेहनत के हो गया था क्या, कि आज चार चैप्टर फिजिकल केमिस्ट्री को निपटा देना, आज बायोलॉजी का चार चैप्टर निपटा देना, आज ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पूरा निपटा देना, क्लास इलेवेंथ का जो भी टॉपिक हो गया ना, तुम चाहो तो उसको चालीस पचास बार रिवाइज कर सकते हो, चालीस पचास बार रिवाइज कर सकते हो। ये Revision करने में ना मुझे लगता है बीस मिनट लगेगा मैक्सिमम एक चैप्टर के लिए, मैक्सिमम बीस मिनट। ऑनेस्टली बता रहा हूं, मैंने अपने जिंदगी में एक गोल्ड मेडल भी नहीं जीता है। तो एज एन एवरेज स्टूडेंट मैं तुम्हें ये बता रहा हूं कि करना कैसे है। फोर आर का रूल बता रहा हूं, फोर आर ये क्या इसका मतलब होता है, रीड। और ये चीज अगर तुम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के सारे चैप्टर्स के साथ कर लिए तो I am hundred ninety nine percent sure, hundred percent sure, ठीक है, कि तुमसे NEET में एक एक क्वेश्चन बन जाएगा। Hello everyone, once again welcome back to my channel. My name is Shashi Kumar, currently I am pursuing my final year of MBBS. यार ये जो video है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे ऐसा लगा कि यार मैं तुम्हें बताऊं, पता है क्यों? क्योंकि अभी रिसेंटली NEET का डेट आ गया, आपको पता होना चाहिए कि फाइव मई 2024 आपका NEET का डेट है, ठीक है। अब उस डेट के अकॉर्डिंग यार एक बच्चे ने मेरे से ये सवाल पूछा था कि भैया अभी प्रीवियस ईयर के चैप्टर्स को कैसे Revise करें अभी प्रेजेंट टॉपिक के साथ। और I think ये सवाल ना लाखों स्टूडेंट्स के माइंड में होगा कि Revision कैसे करें इस समय पे। अगर तुम ये सोच रहे हो कि बिना Revision करे तुम्हारा NEET में सिलेक्शन हो जाएगा, तुम एक मिनट में क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे, तो शायद तुम एक गलत फहमी में हो। अगर तुम्हें क्वेश्चन को एक मिनट में सॉल्व करना है तो तुम्हें उसके लिए एक चैप्टर को दस बार, बारह बार, पंद्रह बार रिकॉल करना पड़ेगा, Revise करना पड़ेगा, तब जाके जब कोई क्वेश्चन, नया क्वेश्चन कंप्लीटली जब आएगा तब तुम एग्जाम में एक मिनट में उसको हिट कर पाओगे। और उसके लिए तुम्हें बहुत मेहनत करना पड़ेगा। और यार मैं तुम्हें बता रहा हूं, देखो NEET का भी डेट आया ना, तो डेट आने के बाद ना ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे जो घबरा गए होंगे, एंग्जाइटी फील कर रहे होंगे, भैया अब कैसे होगा यार। उ-, उसे तो बस ये दिख रहा होगा ना कि यार Syllabus बहुत छूटा हुआ है, बस ये दिख रहा होगा कि Syllabus बहुत छूटा हुआ है, उसने क्या कर लिया उसे कुछ नहीं पता होगा। और यही चीज तुम्हारे अंदर में एक प्रेशर क्रिएट कर रहा होगा। यार मैं बता रहा हूं, मेरा सिलेक्शन हो गया ना पहला बार में, इसलिए हुआ था क्योंकि जब डेट आया था ना, मैंने आपको अपने आप को कूल रखा था, एकदम कूल रखा था। आगे आ गया, कोई बात नहीं यार, मैंने बहुत कुछ कर रखा है, बस एक चीज है कि Revise नहीं करा, याद नहीं है, वो हो जाएगा ना। तो अपने आप को कूल रखो और शांत दिमाग से काम करो, है ना। एक डॉक्टर बनने जा रहे हो और एक डॉक्टर जो होता है ना, हर एक काम को एकदम शांत दिमाग से करता है, ठीक है। तो वैसा एटीट्यूड, वैसा कैरेक्टर अपने आप में लाओ और खुद को एक बार बोलो कि यार जब मैंने सपना देखा था ना डॉक्टर बनने का, उस समय ही मैंने डिसाइड करा था कि मुझे ये चीज अचीव करना है कैसे भी, किसी भी हाल में, तो चाहे कोई भी परेशानी हो, हम कर लेंगे, ठीक है। तो ये जस्ट, ये तो अभी जस्ट एक डेट आया है, डेट के बाद एडमिट कार्ड आएगा, बहुत कुछ आने वाला है। तो उस हर समय तो एंग्जाइटी ये सब फील नहीं करोगे ना, तो ये सब फालतू के बातों पे दिमाग नहीं लगाना है, आराम से कूल होके काम करो। कैसे Revision का प्रोसेस होगा वो मैं तुम्हें बता रहा हूँ, समझना और फॉलो जरूर करना, ठीक है। यार किसी भी एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हो, बड़ा से बड़ा कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन का, एक गाइड होना बहुत जरूरी है, एक एडवाइजर होना बहुत जरूरी है, और उसको तुम ना ब्लाइंडली फॉलो करो, क्योंकि उसके पास ना एक्सपीरियंस होता है, और वो एक्सपीरियंस को अगर तुम अपने डेली लाइफ में अप्लाई करते हो तुम्हारा प्रोडक्टिविटी बहुत बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस चीज का याद रखना। मैं तुम्हें बता रहा हूं कि Revision का टेक्निक क्या है, मैंने क्या टेक्निक को फॉलो करा था। देखो जब डेट आई थी ना NEET 2019 की, 19 का बात मैं कर रहा हूं, जब डेट आई थी ना तो मैं एक अपने कोचिंग के बस में बैठा हुआ था और मैंने ना बस में ही डिसाइड करा कि यार मुझे अब क्या करना है। डेट आ गया, मेरा 11th अप्रॉक्स खत्म हो रखा था पूरा, ट्वेल्थ आधा मिड ऐसा कुछ था, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। तो मैंने क्या करा था ना, मैंने बस ये सोचा था कि आगे क्या करना है। मैंने बस में डिसाइड करा कि मेरे क्या-क्या चैप्टर्स अभी छूटे हुए हैं, क्लास ट्वेल्थ के छूटे हुए चैप्टर्स, और क्या मैंने कंप्लीट कर लिया। देखो अगर खुद को कॉन्फिडेंट फील करवाना है तो बस एक चीज सोचो कि तुमने क्या कर रखा है, क्या कर लिया है, इससे तुम्हारा कॉन्फिडेंस आएगा। और अगर तुम ये बस सोचते रहोगे कि यार मेरा ये छूटा हुआ, ये छूटा हुआ, ये छूटा हुआ, तो भाई कभी तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, सच बता रहा हूं, कभी नहीं आएगा। तो पहले चीज ये करो कि अपना एक वर्क चार्ट बनाओ। वर्क चार्ट कहने का मतलब ये हुआ कि तुम्हारा क्या हो गया है, क्या होना है, अब किस चीज को कितना बार Revise करोगे। मैं आगे दिखाऊंगा कि वर्क चार्ट कैसे बनाओगे, जो मैंने खुद बनाया था, मैं बता रहा हूं कैसे। उसके बाद Revision के लिए क्या करना है कि Revise फ्रीक्वेंटली। अब तुम्हें ये चीज मैं ईमानदारी से बता रहा हूं, अगर तुम्हें NEET में अच्छा स्कोर करना है, 650 प्लस, 660 प्लस, जो भी तुम्हारा डिजायर्ड सपना है स्कोर करने का, तो उसके लिए Revision चाहिए। और वो Revision ऐसा नहीं है कि कोई चैप्टर को तुमने आज Revise कर लिया और उसके बाद 13 दिन के बाद Revise करो, 20 दिन के बाद Revise करो, वो फिर जब तुम दोबारा तुम Revise करोगे ना फिर तुम्हें वो नया दिखेगा, तो उससे कोई फायदा नहीं होगा। तुम्हें करना क्या है कि Revise फ्रीक्वेंटली। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मैं बता रहा हूं कि decrease your revision time. Revision time को डिक्रीज करना। अगर तुम Revision टाइम को डिक्रीज करते हो ना, तो जो लास्ट का फेज आएगा ना, जब एक महीना बचा होगा NEET का, जब एक सप्ताह बचा होगा NEET का, जब 15 दिन बचा होगा NEET का, उस समय तुम्हें ये चीज याद आएगा कि भैया ने ये चीज जो बताया था ये अभी काम कर रहा है। जब भी तुम कोई चैप्टर को Revise करते हो ना, तो हो सकता है कि पहला दिन Revise करने में तुम्हें 2 घंटा लग जाए, 1 घंटा लग जाए, लेकिन जब सेकंड Revision करोगे ना तो उस 2 घंटे को डिक्रीज करके 1 घंटे पे लाओ, फिर उसको 1 घंटे को डिक्रीज करके 45 मिनट पे लाओ। ये, ये Revision का प्रोसेस है, ये एक स्मार्ट तरीका है, सच बता रहा हूं, ये एक स्मार्ट तरीका है।
और सबसे लास्ट में ना मैं एक फोर आर का रूल बताऊंगा कि फोर आर का एक रूल है जो मेरा अपना था और I think बहुत सारे बच्चे फॉलो करते हैं। तो स्टार्ट करते इस video को यहां से। भैया देखो, पहली चीज की वर्क चार्ट तुम्हें कैसे बनाना है अपना इस NEET के लिए। सुनो, वैसे तो यार ये video NEET वाले हो, जेई वाले हो, कोई भी देख रहे हो, तुम्हें फायदा करेगा ही। करना क्या, क्योंकि जेई का भी डेट आ गया, ठीक है। वर्क चार्ट कैसे बनाओगे, करना क्या है कि एक पेज निकालो, उस पेज को तीन पार्ट चार पार्ट में डिवाइड कर लो। इस प्रकार से डिवाइड कर दिए। डिवाइड करने के बाद क्या करो, एक पार्ट में ना अपने सारे चैप्टर्स के नाम लिख लो और ये पेज ना सब्जेक्ट वाइज बनाना और मुझे बताना कमेंट में कि कर रहे हो कि नहीं। अगर करोगे तभी होगा, ठीक है। तो करना क्या है कि इस प्रकार से टेबल बना लो और इस प्रकार से यहां पे अपने चैप्टर्स के नाम लिख लो, ठीक है। चैप्टर्स के नाम लिख लिए। दूसरी साइड में क्या करना है ना कि तुमने कितना बार Revision कर रखा है और कितना बार करोगे, उसके लिए तुम्हें करना क्या है, यहां पे मानो चैप्टर का नाम लिखा डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन, ठीक है। यहां पे लिखा, अगर तुमने एक बार Revision कर रखा है तो एक बार यहां पे टिक कर दो, कर दिए ना। और मान लो कोई और चैप्टर है यहाँ पे एक्स वाई जेड, ठीक है, उसका भी तुमने एक बार Revision कर लिया, टिक कर दो। अब अब फर्दर तुम कितना बार Revision करोगे उसके लिए तुम्हें करना क्या है कि यहाँ पे एक और टिक, एक बार Revision किए एक और टिक, एक बार Revision किए एक और टिक। और कोशिश करना, मैं तुम्हें ऑनेस्टली बता रहा हूं, कोशिश करना अभी से लेके NEET तक ये जो बॉक्स है ना, इसको रखना, इसको रखना, तुम्हें बाद में ना पता चलेगा कि यार तुमने सिलेक्शन के लिए कितना मेहनत करा था। यहां पे तुम्हें करना क्या है कि एटलीस्ट हर चैप्टर में दस टिक होना चाहिए, हर चैप्टर में मिनिमम मिनिमम दस टिक होना चाहिए। मतलब मिनिमम हर चैप्टर को दस बार तुम्हें Revise करके जानी है, ठीक है। और ये नंबर ऑफ क्वेश्चन, तुमने क्वेश्चन कितना प्रैक्टिस करा, जैसे तुमने अभी मान लो प्रेजेंट में कितना कर लिया, चालीस कर लिया होगा, ठीक है। नेक्स्ट जब तुम करोगे पचास और एक्स्ट्रा कर लिया, नेक्स्ट तुम सौ एक्स्ट्रा और ऐड करोगे, तो यार ये भी तुम कोशिश करना कि हर चैप्टर से पांच सौ से छह सौ क्वेश्चन सॉल्व कर लो NEET में। देखो यार, मैंने ना एक बार सोचा था, मैं बता रहा हूं, मेरे ना मॉक टेस्ट में ना एक बार बहुत कम मार्क्स आया था, सच बता रहा हूं, मेरे बहुत कम मार्क्स आया था। मैं तो बस रो रहा था यार कि क्यों मेरा इतना कम मार्क्स आया, ठीक है, बहुत कम मार्क्स आया था। और मैंने ना एक चीज सोचा था यार कि आखिर कम मार्क्स आ क्यों रहा, तो मुझे ये समझ में आया कि मेरे टेस्ट पेपर में ना, मेरे टेस्ट पेपर में क्वेश्चन बनते ही नहीं है। जैसे नया क्वेश्चन आता है ना तो मेरे से बनते ही नहीं है, मेरे दिमाग बस ये हिट किया था। फिर ना उसी दिन, उसी दिन मैंने ये सोच लिया था कि यार जितने टाइप के क्वेश्चन एक चैप्टर से बन सकता है वो सारे टाइप के क्वेश्चन मैं सॉल्व कर लूंगा, बात खत्म। अब देखो हर बार जैसे टेस्ट में होता ना, मैं धीरे, ये प्रोसेस धीरे धीरे हुआ और जब टेस्ट आया, नेक्स्ट टेस्ट हुआ, उस चैप्टर से क्वेश्चन आया, मैंने बना लिया।
क्योंकि मैंने अलग अलग प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया था। तो यहाँ पे तुम्हें भी ट्राई करना है कि एक चैप्टर से जितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं वो सॉल्व करके यहाँ पे लिखते जाओ, अपडेट करो और ये पेपर को रखो लास्ट के समय तक, ताकि तुम्हें ये रियलाइज हो कि तुमने किस चैप्टर को कितना बार Revision किया। आगे मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे करना है chapter wise revision, subject wise revision, ठीक है। ध्यान सुना। अभी तुम्हें एक और चीज मैं रेकमेंड कर रहा हूं अपने हिसाब से, जो मैंने खुद करा था, सुनना। निचोड़ बनाना है तुम्हें। निचोड़ कहने का मतलब ये है ना, जैसे बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री कोई भी सब्जेक्ट है, उसका जब तुम पढ़ते हो ना, तो पढ़ने के बाद तुम्हें एक निचोड़ बनाना है, वन सीट, ठीक है, वन पेज Revision सीट बनाना है, one page revision sheet, one page revision sheet या नोट्स। इसमें करना क्या है कि जो भी चीजें याद करने वाला होगा ना, जो भी चीजें याद करने वाला होगा, बायोलॉजी में है, फिजिक्स में है, केमिस्ट्री में है, जो तुम बार बार भूलते हो ना, वो सारी चीजें को इस पेज में लिख देना है, ठीक है। जैसे कि मान लो ये पेज स्क्वायर शेप का पेज है ना जी, स्क्वायर शेप का पेज है, सेंटर पे चैप्टर का नाम लिख देना, ये चैप्टर का नाम है डाइजेशन एंड अब्जॉर्प्शन चैप्टर का नाम है, ठीक है। और इस चैप्टर में एरो देके इधर इधर एक माइंड माइंड मैप टाइप का पूरा, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो तुमने अपने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा, टेक्स्ट बुक में पढ़ा होगा, भूलने वाला पॉइंट्स होगा, जो तुमने क्वेश्चन बैंक वगैरह सॉल्व करा होगा, प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व करा होगा, जहां से भी तुम्हें लगे कि ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है और NEET में अभी तक नहीं पूछा है, उस प्रकार का नोट्स बनाना। मैं बता रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। क्यों मैं बता रहा हूं? क्योंकि यही चीज है ना जो तुम्हारे लास्ट के फेज में काम आएंगे। लास्ट के दो मंथ जब बचेंगे ना, तो उस समय तुम एनसीईआरटी पढ़ रहे होगे, लेकिन जब लास्ट का पंद्रह दिन बचेगा, सात दिन बचेगा, उस समय का स्ट्रेटजी मैं बता रहा हूं। मैं अभी से इसलिए बोल रहा हूं ना क्योंकि तुम्हें उस समय जाकर रियलाइज हो कि यार सच में मैंने ये चीज बहुत बढ़िया करा था और ये चीज अभी काम कर रहा है। तो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जो भी इंपॉर्टेंट डाटा, जो भी चीजें लगे important formula, important question, important concept कि ये बढ़िया है, ये बार बार हमें पढ़ना है, इसको बार बार Revise करना है, वो चीज को इस नोट्स में लिख देना, ठीक है। ये चीज तुम्हें लास्ट में काम आएगा। अब मैं अब मैं तुम्हें यह बता रहा हूं, एक बार सब्जेक्ट वाइज हम डिस्कशन कर लेते हैं कि भैया फिजिक्स का Revision कैसे करेंगे, Revision कैसे करेंगे। सुनो, तुम्हारे पास क्लास का नोट्स होगा, क्लास के नोट्स में क्वेश्चंस करवाए गए होंगे होंगे और रेगुलर बेसिस पे मॉक टेस्ट हो रहा होगा, ठीक है। ये तीन चीज हो रहा होगा और यही तीनों चीज पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में तुम्हें बता रहा हूं। करना क्या है कि जब भी तुम्हारा नेक्स्ट मॉक टेस्ट होगा, नेक्स्ट मॉक टेस्ट होगा, उस नेक्स्ट मॉक टेस्ट का जो भी Syllabus होगा, उस Syllabus के अकॉर्डिंग अपना क्लास का नोट्स Revise कर लोगे।
और उस क्लास के नोट्स में तुम्हें करना क्या है, तुम्हें एक चीज पढ़ना है, वो क्लास में जो थ्योरी पढ़ाया गया वो थ्योरी, और क्लास टीचर ने जो क्वेश्चन करवाया वो क्वेश्चन, वो क्वेश्चन, बस इतना चीज को ना अपडेटेड रखो। क्लास 11th के जो भी टॉपिक पढ़ाई हो चुके हैं, छोटे बड़े हैं, वो सारे टॉपिक्स को ना एक एक करके टाइम तो निकालना पड़ेगा यार। देखो अगर लाइफ में बहुत बड़ा कुछ अचीव करना है ना तो मेहनत करना पड़ेगा, सच बता रहा हूं। अगर मेहनत करते हो ऑनेस्टली तो भगवान भी है ऊपर जो देखते हैं, है ना, आ, मतलब देखते रहते यार। तुम मेहनत करोगे ना तभी सिलेक्शन मिलेगा। तुम ऐसा कोई भी बच्चा होगा ना जो सिलेक्ट हो रखा होगा, उनसे पूछना कि भैया क्या आपका सिलेक्शन बिना मेहनत के हो गया था क्या? और ऐसा मतलब एक भी नहीं मिलेगा, एक भी नहीं मिलेगा कि जो ये बोलेगा कि अरे मैं तो बस सो रहा था भर दिन और मेरा सिलेक्शन ऐसा ही हो गया। एक भी नहीं मिलेगा, एक भी ऐसा नहीं मिलेगा। मेरे से पूछो ना यार मेहनत क्या होता है, मैं, मैं जानता हूं, ठीक है। जब कोई एक एवरेज बच्चा सेलेक्ट होता है ना, उससे जाके पूछो कि कितना घिसना पड़ा है उसको सेलेक्ट होने के लिए, ठीक है। तो इसीलिए मैं बता रहा हूं कि मैं क्या बता रहा था कि तुम्हें क्लास नोट्स, क्लास क्वेश्चन, है ना, क्लास नोट्स और क्लास का क्वेश्चन, ये चीज को रिवाइज करना है और प्रैक्टिस करना है। क्लास क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बस ये दोनों चीजों पे तुम्हें काम करते रहना। क्लास 11 का शुरू करो, देखो शुरू करो कैसे, तुमने वर्क, वर्कशीट बना लिया, ठीक है, वर्कशीट बना लिया। अब एक एक चैप्टर को उठाओ, उसका क्लास का नोट्स रिवाइज कर लो, नोट्स के अंदर का क्वेश्चन देख लो और 20-25 क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। तुम्हारे पास मॉड्यूल होगा ना, अगर तुम ऑफलाइन कोचिंग वगैरह से पढ़ाई कर रहे हो, आकाश से पढ़ाई कर रहे हो, एलन से, कहीं से भी पढ़ाई कर रहे हो, तो तुम्हारे पास उसका मॉड्यूल होगा, उस मॉड्यूल से तुम क्वेश्चन सॉल्व करते हो। मैं तुम्हें एक और चीज बता रहा हूँ कि अगर तुम ऑफलाइन कोचिंग वगैरह में जाना चाहते हो तो मैं आकाश के बारे में एक चीज बता रहा हूँ कि आकाश का अभी स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है, जहां पे आपको 100% स्कॉलरशिप भी मिल सकता है। एंथी करके उसका नाम है, all India national talent hunt examination. ये जो एग्जामिनेशन है क्लास सेवेंथ से लेके क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट तक दे सकते हैं। और ये जो एग्जामिनेशन है, इस एग्जामिनेशन का कॉस्ट तो 100 रुपीज है, बट इस video के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक के थ्रू आप रजिस्ट्रेशन करके एग्जामिनेशन देते हो तो आपका कोई पैसा नहीं लगने वाला है। और ये एक स्कॉलरशिप टेस्ट है तो आप भी दे सकते हो, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको फ्यूचर में NEET JEE अगर आप कोई एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करना चाहते हो तो उसमें आपको सहूलियत हो जाएगा, ठीक है। और ये जो एग्जामिनेशन है ये अक्टूबर में होगा, सेवेंथ और फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर को। तो आप इस एग्जामिनेशन को ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों दे सकते हो। रजिस्ट्रेशन करने के लिए लिंक मैं इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है। अब देखना कि सॉल्व फ्यू इजी क्वेश्चंस। मैंने क्या बोला कि जब आप क्लास के नोट्स पढ़ लेते हो, जब आप क्लास के क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो, तो उसके बाद खुद से दिमाग लगाने के लिए बहुत टफ क्वेश्चन मत सॉल्व करना, पहले इजी से शुरू करो, ठीक है। Solve few easy questions and then conceptual question. Conceptual question solve करने से क्या होगा ना, आपका दिमाग खुलेगा, कुछ भी टफ नहीं होता यार।
कुछ भी टफ नहीं होता। मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, जब मैं NEET के प्रिपरेशन के लिए आया था ना पटना में, तो जिस कोचिंग से मैं पढ़ाई कर रहा था उस कोचिंग में आ, मेरा बहुत सारे बैचमेट्स थे। उसमें कुछ बैचमेट्स ऐसे थे जो कि बहुत ब्रिलियंट थे, आईसीएसई बोर्ड से पढ़ के आए थे, कोई ये बोर्ड से, मतलब उसमें क्या होता है ना, पहले से बच्चे बहुत कुछ पढ़ के आ रखे होते हैं। तो वैसा बहुत सारा बच्चा था, मतलब कि कोई सीबीएसई में बहुत अच्छा रैंक ला रखा है, कोई आईसीएसई से पढ़ पढ़ के आया है। और मुझे वहां पे ऐसा लगता था ना कि यार कि मैं इसके सामने कुछ नहीं हूँ, मैं क्या करूंगा यार, मुझे तो मतलब वो बच्चे ऐसे थे जैसे बोर्ड पे क्वेश्चन लिखाया और पट से आंसर देने वाले। भाई मैं तो शौक हो, हो जाता है यार कि मुझे क्वेश्चन को समझने में जितना टाइम लग रहा है उस टाइम में ये क्वेश्चन का आंसर बोल रहे हैं, तो यार मेरा फिर क्या होगा। और मैं ना उस समय बहुत डिप्रेस हुआ करता था यार कि मैं मतलब टेंथ फेलियर टाइप से स्टूडेंट हूँ और मैं NEET के प्रिपरेशन के लिए यहाँ पे आ गया हूँ और मेरे सामने ऐसे बच्चे कॉम्पिटिटर हैं, तो फिर मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं। बट हो गया ना यार, फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन लिए, फर्स्ट अटेम्प्ट में, सही बता रहा हूँ, फर्स्ट अटेम्प्ट में। तो यहाँ पे मेन बात आती है ना कि तुम कितना खुद को धैर्य करके मेहनत करते हो, क्योंकि सिलेक्शन यार तुम्हारे मेहनत से होगा। जितना तुम अपने आप पे काम करोगे, अपने आप को प्रोडक्ट मतलब अपने आप को इम्प्रूव करोगे, उतना ज्यादा तुम सिलेक्शन के नजदीक जाओगे। खुद के अंदर में देखो कि तुम्हारे अंदर क्या कमी है, खुद को खुद से कंपेयर करो कि तुम में तुम में क्या कमी है और क्या इंप्रूव कर सकते हो। खुद को जब दूसरों से कम कंपेयर करोगे ना तो कभी इंप्रूवमेंट नहीं होगा। दूसरों से कंपेयर करोगे तो स्ट्रेस आएगा, लेकिन खुद से कंपेयर करोगे तो पॉजिटिव स्ट्रेस आएगा। मैं अगले video में बताऊंगा ये चीज क्या होता है, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट बता रहा हूं केमिस्ट्री का। देखो केमिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है और केमिस्ट्री में Revision करने के लिए इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तुम्हें करना क्या है, ध्यान सुना। Revision करने के लिए तुम्हें क्या करना है, क्लास का नोट्स और एनसीईआरटी। केमिस्ट्री में यही दोनों चीज चलता है, क्लास का नोट्स और एनसीईआरटी। थोड़ा बहुत मॉड्यूल, लेकिन कोई ऐसा नहीं है तो कोई बात नहीं। क्लास का नोट्स और एनसीईआरटी, दोबारा सुन लो, क्लास का नोट्स और एनसीईआरटी। क्लास के नोट्स फिजिकल केमिस्ट्री में करना क्या है, सुनना कि तुम्हारा क्लास का नोट्स में क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ में जो पढ़ा दिया गया होगा क्लास इलेवेंथ में, वो सारे चीज को ना एक बार लाओ इधर, ठीक है। एक बार बैठो, मैंने क्या किया था, एक बार बैठो और पूरे क्लास को Revise कर दो, क्लास इलेवेंथ को। पेज पलटाने में कितना टाइम लगता है, एक बार पेज देखो और उसमें देखो क्वेश्चन क्या क्या करवाया गया था, थ्योरी क्या पढ़ाया गया। मैं बता रहा हूं ना यार, मैं एक टारगेट लेता था, हर रोज का एक टारगेट लेता था कि आज चार चैप्टर फिजिकल केमिस्ट्री को निपटा देना, आज बायोलॉजी का चार चैप्टर निपटा देना, आज ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पूरा निपटा देना। तो इस प्रकार से टारगेट लो खुद को। और ये ना जब अभी तुम्हारा क्लास ट्वेल्व चलेगा, छह सात महीना अभी वही चलेगा, ठीक है। तो क्लास इलेवेंथ का जो भी टॉपिक हो गया ना, तुम चाहोगे उसको चालीस पचास बार Revise कर सकते हो, चालीस पचास बार Revise कर सकते हो। जब क्लास इलेवेंथ चलता है ना तो उस समय क्या होता है कि हम बहुत कुछ सॉल्व नहीं कर पाते, बहुत क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि उस समय हम सीख ही रहे होते, सीख रहे होते। लेकिन अब तो हम सीख गए ना, अब हम सीख गए ना भाई, तो जब हम सीख गए हैं तो अब उसको अप्लाई कब करेंगे? तो अप्लाई अभी करेंगे। तुम्हें करना क्या, सुनो, फिजिकल केमिस्ट्री का नोट्स Revise करना, क्वेश्चन दो चार देख लेना, नोट्स का क्वेश्चन देख लेना, और उसके बाद प्रैक्टिस।
मैंने फिजिक्स में ये बोलना भूल गया, फिजिक्स के लिए भी अप्लाई करना कि नोट्स रिवाइज कर लिए, क्वेश्चन देख लिए, अब प्रैक्टिस, जो चीज मैंने क्लास 11th में सीखा था अब उसको अप्लाई करना है क्लास 12th में। ये Revision करने में ना मुझे लगता है 20 मिनट लगेगा मैक्सिमम, एक चैप्टर के लिए मैक्सिमम 20 मिनट Revision करने के लिए। और उसके बाद तुम्हें टाइम देना है क्वेश्चन प्रैक्टिस पे, क्वेश्चन प्रैक्टिस पे, क्वेश्चन प्रैक्टिस पे तुम्हें टाइम देना है। मतलब कोशिश करो कि एक चैप्टर से 40 क्वेश्चन Revision कर ले, 40 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन एक चैप्टर से Revision कर ले। अब ये चीज को तुम्हें फिजिकल केमिस्ट्री में करना है। और क्वेश्चन प्रैक्टिस करते समय क्या फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, कॉन्सेप्ट क्या लगा रहे हो, वो सारे चीजों को तुम्हें देखना। अब हम बात करते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या करना है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एनसीईआरटी पढ़ना है। सबको पता होगा कि एनसीईआरटी पढ़ना है, एनसीईआरटी मतलब सब कुछ है। देखो मैं बता रहा हूँ, केमिकल बॉन्डिंग पहले अच्छे तरीके से किसी टीचर से पढ़ो, है ना। बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं, महारत टीचर्स लो, लोग हैं जो इनऑर्गेनिक भी अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है। वैसे तो यार मुझे नहीं पढ़ाया गया था, सच बता रहा हूँ, इनऑर्गेनिक मैंने खुद पढ़ा है, पूरे P block, D block, F block सब कुछ मैंने खुद से पढ़ा है, video वगैरह देख के इधर उधर। पहले तो video भी नहीं मिलता था, सच बता रहे हैं। फिर देखो करना क्या है, एनसीईआरटी खोलो, ठीक है। मैंने जो स्ट्रेटजी बताया था एज एन एवरेज स्टूडेंट, मैं टॉपर नहीं हूँ, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मैंने अपने जिंदगी में एक गोल्ड मेडल भी नहीं जीता है। तो एज एन एवरेज स्टूडेंट मैं तुम्हें ये बता रहा हूँ कि करना कैसे है। इनऑर्गेनिक का ना एनसीईआरटी को अपना डिवाइड कर दो, ठीक है। कोई ब्लॉक उठा रहे हो, कोई P block, D block, F block, अगर नहीं पढ़े हो तो नहीं पढ़े हो तो पहला बार पढ़ोगे, और पढ़ लिए हो तो कैसे Revision करोगे मैं बता रहा हूँ। एक ब्लॉक उठाओ, एक ब्लॉक, और उस ब्लॉक को ना 4 दिन में डिवाइड कर दो कि इसको 4 दिन में पढ़ना है। और पढ़ने के बाद ना एक एक लाइन पढ़ो, क्योंकि एनसीईआरटी का एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है। और वो करने के बाद NEET का, जेईई मेंस का और एम्स का, ये तीनों का क्वेश्चन सॉल्व कर लो। और ये चीज अगर तुम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के सारे चैप्टर्स के साथ कर लिए तो I am 199% sure, 100% sure, ठीक है, कि तुमसे NEET में एक एक क्वेश्चन बन जाएगा। अगर तुम ऑनेस्टली एनसीईआरटी को सही तरीके से पढ़ लिए ना, तुम्हारा एक एक क्वेश्चन बन जाएगा NEET में। ये मैं लिख के दे रहा हूं, ये मैं बोल नहीं रहा हूं भाई, ये एकदम प्रैक्टिकल चीज बता रहा हूं, जो मैंने किया था वही मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो एनसीईआरटी पे कमांड बनाओ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। और ऑर्गेनिक में क्या करना है, ऑर्गेनिक में Revision करने के लिए जो तुम्हारा क्लास टीचर का नोट्स होगा, जो उन्होंने पढ़ा रखा होगा, पढ़ाने के बाद जो बनवाया होगा नोट्स तुम्हारा बना होगा, उस नोट्स को हर एक मॉक टेस्ट से पहले कोशिश करना कि पूरा Revise करके जाए, पूरा। क्योंकि ऑर्गेनिक में क्या होता है ना, हर चीज रिलेटेड होता है, है ना। तो मतलब तुम देखो ना, S N one reaction is related with isomerism, acid base strength, बहुत कुछ होता है, मतलब हर एक चीज ना रिलेटेड है पूरा ऑर्गेनिक में। मतलब नोमेनक्लेचर भी आ जाता है भाई, नोमेनक्लेचर भी इधर आ जाता है। क्या पूछ देगा क्वेश्चन तुम्हें पता नहीं, क्लास 11th को 12th के साथ मिक्स कर देगा। तो तुम्हें करना क्या है ना, हर मॉक टेस्ट से पहले क्लास नोट्स को Revise करके जाना है। और ये मैं करता था पूरा नोट्स इस प्रकार से ना, अगर तुम करोगे ना तो अगर अभी से भी तुम 60 मॉक टेस्ट देते हो, 60-70 मॉक टेस्ट, तो 60-70 बार तुम Revise कर लोगे।
और Revision करते समय हमेशा याद रखना Revision के टाइम को डिक्रीज करना। अब वो Revision का टाइम डिक्रीज कैसे होगा आगे समझना। देखो बायोलॉजी में मैं, मैं, मैं तुम्हें बता दे रहा हूं कि बायोलॉजी में एक टारगेट लेना कि हर रोज का दो चैप्टर क्लास इलेवेंथ का और एक चैप्टर क्लास ट्वेल्थ का, दो चैप्टर मॉर्निंग में उठते ही क्लास इलेवेंथ का पढ़ लेना और इवनिंग में क्लास ट्वेल्थ का, ठीक है। अब मैं बता रहा हूं कि Revision के टाइम को डिक्रीज कैसे करोगे। Revision के टाइम को डिक्रीज करने के लिए करना क्या है कि जब भी तुम कोई चैप्टर को पढ़ते हो, ठीक है, मान लो कि बायोलॉजी का तुमने बायोमोलिक्यूल्स उठाया, ठीक है, या फिर कोई और चैप्टर बोलो ना यार, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ जेनेटिक्स, ठीक है, बढ़िया chapter molecular basis of genetics उठाया। जब तुमने उसको पहला बार पढ़ा होगा तो I think molecular basis of genetics को पढ़ने में तीन घंटा तो लगेगा, ठीक है, लेंदी चैप्टर है, तो उसको ना पहली बार जब पढ़ो ना तो तीन घंटा में तो पूरा पढ़ो नहीं, ठीक है, हाफ हाफ कर दो, मतलब आधा आधा दो दिन में पढ़ो। और पढ़ने के बाद ना जैसे हाफ तुमने पढ़ा और जब नेक्स्ट डे तुम पढ़ोगे ना तो पहले उसको क्या करो, रिकॉल। फोर आर का रूल मैं बता रहा हूँ, फोर आर का रूल बता रहा हूँ, फोर आर, ये क्या इसका मतलब होता है, रीड, ठीक है, रिकॉल, रिवाइज और then remember. Read, recall, revise and remember. Read, recall, revise and remember. पहली बार तुमने एनसीईआरटी को पढ़ लिया, बढ़िया किया, और दूसरी बार पढ़ने से पहले, दूसरी बार पढ़ने से पहले रिकॉल करो कि तुम्हें क्या-क्या याद है। दूसरी बार पढ़ने से पहले रिकॉल करो कि तुम्हें क्या-क्या याद है। उसके लिए तुम क्या कर सकते हो, ढक दो, या फिर चैप्टर खोलने से पहले, अच्छा ये चैप्टर में ये पढ़ा था, ये पढ़ा था, ये पढ़ा था, इस प्रकार से तुम रिकॉल कर लो। और रिकॉल करने के बाद रिवाइज, री, री मतलब दोबारा, वाइज मतलब देखना, रिवाइज, Revision, Revision, ठीक है। तो करना क्या है कि रिकॉल कर लिए, अब चैप्टर को उल्टाओ और देखो कि क्या क्या मैंने रिकॉल करा, कुछ गलत तो नहीं है, तो Revision कर लो उसको, ठीक है। और Revision करने के बाद जो चीज तुम्हें लगता है कि इंपॉर्टेंट है, बार बार भूल रहे हैं, भूलने वाला चीज, उसको रिमेंबर, रिमेंबर। और ये एक प्रोसेस है, फोर आर का रूल है, प्रोसेस है। और अगर तुम इसको सही तरीके से फॉलो कर लिए तो एक एक चीज तुम्हें याद हो जाएगा। Read, recall, revise and remember, ठीक है। I think तुम फॉलो करोगे। और ये चीज को ना तुम 21 डेज तक करो, 21 डेज का चैलेंज ले लो। कोई भी नया टेक्निक को, कोई भी नया हैबिट को ना अपने आप में शामिल करने के लिए, अपने आप में उतारने के लिए उससे 20 से 21 दिन करना होता है। एक मंथ करोगे ना तुम्हें, तुम्हें एक ऑटोमेटिक एक रिदम आ जाएगा, ठीक है। दो चैप्टर सुबह उठते ही बायोलॉजी को रिवाइज करना है, एक चैप्टर शाम में बायोलॉजी का रिवाइज करना है क्लास ट्वेल्थ का। बीच के समय में फिजिक्स केमिस्ट्री का एक आध चैप्टर को लेना है, हाफ हाफ कर देना, उसको रिवाइज करना, और बाकी के समय पढ़ाई करो, बाकी के समय प्रेजेंट के टॉपिक को पढ़ाई करो, ठीक है। तो इस प्रकार से तुम्हें करना है। और I think Revision का यही प्रोसेस है।
बस एक चीज करना कि Revision को टाइम को डिक्रीज करना। जब भी तुम बायोलॉजी के एनसीईआरटी को पढ़ते हो तो पहला बार पढ़ोगे तो तीन चार घंटा लगेगा, लेकिन दूसरा बार जब पढ़ोगे तो कोशिश करना कि वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने मार्क कर रखा है उसको पहले पढ़ लेते हैं, उसको पहले पढ़ लेते हैं, और वो पढ़ने के बाद फिर धीरे धीरे और डिक्रीज करो, है ना, डिक्रीज करो। देखो मैं बता रहा हूं कि बहुत बार ऐसा होता है ना, कोई भी चैप्टर जब रिकॉल करने की कोशिश करो, रिकॉल नहीं होता ना, तो हमें ऐसा लगता है यार मैं ये चैप्टर भूल गया हूं, मैं ये चैप्टर भूल गया हूं, लेकिन होता क्या है कि मैं कोई पॉइंट भूल रहा होता हूं। तो तुम्हें करना क्या है कि एक बहुत बढ़िया टेक्निक मैं बता रहा हूं, बहुत बढ़िया, जो हमेशा तुम अप्लाई करना कि जब भी कोई चैप्टर तुम्हें लगे ये पॉइंट हम भूल रहे हैं, बस तो उस पॉइंट को जाके पढ़ के आ जाओ, बस, ठीक है, तुम्हें पूरा कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ठीक है। और I think ये video तुम्हारे लिए हेल्पफुल रहा होगा। मैंने एक प्लान बताया, मैंने एक आइडिया बताया Revision करने का, और अगर ये video तुम्हारे लिए हेल्पफुल रहा तो इस video को लाइक करके जाओ, चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ, और ऐसा ही वीडियोस हमारे चैनल पे आते रहेंगे जो तुम्हारे पढ़ाई में बहुत हेल्प करे, ठीक है। Thank you so much for watching this video, bye bye, take care, पढ़ाई करते रहना।